हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। कस्तूरबा बालिका आवासीय विद्यालय शिक्षक भर्ती के जितने भी विज्ञापन जारी हुए आप लोगों को वीडियो के माध्यम से मैंने बताया, और सभी कैंडिडेट जो भी अप्लाई किए जिनका मेरिट लिस्ट में नाम आया, तो काफ़ी अच्छी जो है वो बात उनके लिए है कि कस्तूरबा के जो शिक्षक कर्मचारी हैं उनका वेतन दस फीसदी जो है वो बढ़ गया है। एक अप्रैल से जो है ये नियम लागू हो चुका है। तो आप लोगों को जो है यहाँ पर news जो है वो बता देती हूँ कि कितना जो है वो सैलरी बढ़ी है। तो यहाँ देखें, कस्तूरबा के शिक्षक कर्मचारियों का वेतन दस फीसदी बढ़ा, एक अप्रैल से ये नियम लागू हो चुका है। ग्यारह हजार कर्मचारी होंगे लाभान्वित। तो जिनका सिलेक्शन हुआ, बहुत ही अच्छी खबर है उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने मेरी बात मानी और फॉर्म अप्लाई किया। अभी बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जो कह रहे थे कि संविदा के आधार पर है, बाईस हजार या तेईस हजार ही सैलरी है, लेकिन आप ये सोचिए यहाँ पर वेतन के साथ में आपको आवास की सुविधा भी रहती है। अभी सैलरी भी जो है वो बढ़ा दी गई है। ये जो विद्यालय रहते हैं कस्तूरबा बालिका आवासीय विद्यालय, सबसे पहले इनमें संविदा के आधार पर ही vacancy आती है, परमानेंट vacancy नहीं आती है। बहुत सारे वीडियो में मैंने आप लोगों को ये चीज समझाई भी थी और बताई भी थी। अब कुछ कैंडिडेट मान लेते हैं, कुछ का कहना होता है कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है, फिलहाल नहीं करनी है, ठीक है, क्योंकि हमें परमानेंट चाहिए। अब जब सैलरी बढ़ जाती है तो कई बार ऐसा हुआ है इन विद्यालयों में कि जो गवर्नमेंट, नई गवर्नमेंट आई है तो उन्होंने जो भी टीचर्स पढ़ा रहे थे संविदा के आधार पर पांच साल जिनका complete हुआ तो उनको जो है रेगुलर परमानेंट कर दिया, ठीक है। तो ये चीज भी आप ध्यान में रखें। तो काफी अच्छी जो है vacancy रहती है। ये जो news है लखनऊ से है, लेकिन केंद्र सरकार ने भी जो है इस के लिए जो है वो बिल्कुल मान लिया है, ये चीज जो है वो बिल्कुल लागू कर दी है। प्रदेश के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय के शिक्षकों और कर्मचारियों को केंद्र, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, इसने बड़ा तोहफा दिया है। इन विद्यालयों के शिक्षक व कर्मचारियों के वेतन में नए शैक्षिक सत्र 2024-25 में दस फीसदी वृद्धि पर सहमति दे दी गई है। अब एक साल जो है, जो भी कैंडिडेट यहाँ पर जो भी टीचर्स काम करेंगे, अच्छा काम रहेगा तो नेक्स्ट ईयर उनका जो है टाइम पीरियड बढ़ा दिया जाएगा, नेक्स्ट ईयर फिर वहीं पर कर लेंगे, फिर नेक्स्ट ईयर, ऐसे करते करते जो है अपने पद पर वो बने रहते हैं, अपनी इच्छा से ही जो है यहाँ से जाते हैं, या फिर गवर्नमेंट job में उनका सिलेक्शन हो जाता है तो ही जाते हैं। तो यह एक अप्रैल से प्रभावी होगा। इससे शिक्षकों कर्मचारियों के वेतन में 600 से 3000 रुपए तक की वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। तो अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग सैलरी थी, तो ऐसे बढ़ाई गई। इससे पहले वर्ष 2018 में वेतन वृद्धि हुई थी। अब आप देख लीजिए कि जैसे जो है सरकार बदली तो उस वक्त भी जो है इस वेतन में वृद्धि हुई थी और अब जो है 2024 में भी हो गई। प्रदेश में 746 कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय है। इनमें औसतन 10 से 15 स्टाफ तैनात हैं। इसमें शिक्षक, पार्ट टाइम टीचर, वार्डन, लेखाकार, खाना बनाने वाले चौकीदार, चपरासी आदि शामिल हैं। पिछले दिनों केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की प्रोजेक्ट एडवाइजरी बोर्ड की बैठक में उत्तर प्रदेश के 10 फीसदी वेतन वृद्धि के प्रस्ताव को हरी झंडी दे दी गई। इसमें करीब 11,000 कर्मचारी जो है वो लाभान्वित होंगे। तो स्टेट गवर्नमेंट ही नहीं, यहाँ पर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी जो है इस चीज को कहा है कि वृद्धि बिल्कुल की जाएगी और एक अप्रैल से ये हो भी गई है। वार्डन का पहले जो है वेतन था सत्ताईस हजार पांच सौ, अब तीस हजार से ज्यादा हो गया है। फुल टाइम टीचर्स का बाईस हजार था या कहीं कहीं पर तेईस हजार भी देते हैं, तो इनकी जो सैलरी है चौबीस हजार दो सौ हो गई है। उर्दू शिक्षक की चौदह हजार से सोलह हजार चार सौ आठ हो गई है। लेखाकार की एक हजार से तेरह हजार छह सौ तिहत्तर हो गई है। आखिरी बार 2018 में आंशिक वृद्धि हुई थी। सरकार ने कई साल बाद कस्तूरबा के कर्मचारियों को सुध ली है, लेकिन यह बेसिक विद्यालयों की अपेक्षा अभी भी कम है। हालाँकि कम है, लेकिन इसमें आवास की सुविधा भी रहती है। ठीक है, कई स्कूल जो है जहां पर फ़ूड भी अवेलेबल कराया जाता है, सभी में नहीं करा रहे हैं बट किसी किसी में अभी करा भी रहे हैं। पहले जो है यहाँ पर पुरुष अभ्यर्थी भी जो है लिए जाते थे, बट इस बार जो है वो केवल महिला अभ्यर्थियों का ही सिलेक्शन हुआ है। यहाँ भी वार्डन की जगह प्रधानाध्यापक की तैनाती की जाए तो व्यवस्था और भी बेहतर होगी। अब ये जो है यहाँ पर vacancy आ सकती है बिल्कुल जल्द ही जो है अब और जो दिखाई देंगे हमें vacancy, तो जिस समय प्रधानाध्यापक की vacancy बिल्कुल आएगी, तो जिसमें आपका मास्टर डिग्री, बीएड, एमएड और अनुभव जो है वो आपका होगा तो बिल्कुल सिलेक्शन होगा। ठीक है, तो ये काफी अच्छी जो है news है। आगे जिस भी राज्य की vacancy आती है, अगर अदर स्टेट के कैंडिडेट को अलाउ किया जाता है तो वहां पर भी फॉर्म फिल बिल्कुल किया करें। कोई भी vacancy जो कि मेरे द्वारा चैनल पर आप लोगों को बताई जाती है ऑथेंटिक होती है, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर सारी चीजें आप लोगों को बताई जाती है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। बाकी जिनका सिलेक्शन हुआ है तो उनको अगेन कॉन्ग्रेचुलेशन। एक और बात आप लोगों को बताना चाहूंगी, जो भी पहली बार चैनल पर आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यदि आप job सर्च कर रहे हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं, तो शिक्षक भर्ती के जितने भी विज्ञापन जारी होते हैं, चाहे वह sarkarinaukri हो, प्राइवेट सेक्टर की हो या फिर ऐसे डिपार्टमेंट की जिसकी सूचना आप लोगों तक नहीं पहुंचती है, वीडियो के माध्यम से बिल्कुल समय पर आप लोगों को बताया जाता है। कई कैंडिडेट जो है कहते हैं कि आ, हमें जो है अभी वीडियो जो है वो अभी देखने को मिला क्योंकि हमारे पास नोटिफिकेशन अभी आया। तो आप जो है अगर job सर्च कर रहे हैं तो प्लीज चैनल पर जाकर जो है लेटेस्ट वीडियो जो भी अपलोड होते हैं, जैसे आज की date में जो भी वीडियो अपलोड हुए हैं उनको जरूर देख लें। ऐसे ही हर रोज देख लें, छोटे-छोटे वीडियो ही बनते हैं, ज्यादा समय भी नहीं लगता है, इससे आपका ही फायदा होगा। कई बार जो है यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन लेट आता है, date निकल जाती है, तो इसमें आपका ही नुकसान हो जाता है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.